हरे कृष्णा दोस्तों, मैं दीपांशु स्वागत करता हूं आपका CGPSC VYAPAM में बहुत ही शानदार और पॉजिटिव न्यूज के साथ। जी हां दोस्तों, अब छत्तीसगढ़ में 50% आरक्षण पर होगी सारी भर्ती। साथ में छत्तीसगढ़ के जो हाईकोर्ट के भर्ती का जो आदेश मैंने आपको दिखाया था, वहां पे सेम वैसी ही चीजें अब आने वाले समय में आपको देखने को मिल सकती है। साथ में सुप्रीम कोर्ट में छत्तीसगढ़ के 50% आरक्षण के जो आदेश है उसको रखा गया है। क्या है पूरा मामला, विस्तारपूर्वक जानकारी देंगे, तो जल्दी से चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से जाएं सब्सक्राइब करें, बाजू में जो बेल आइकन है आप उसे जल्दी से प्रेस करें ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिल पाए, तुरंत आप अपडेट हो जाए। साथ में टेलीग्राम से जुड़ने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां से आप ज्वाइन हो सकते हैं। तो जल्दी से चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जैसा कि आपके स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, यहाँ पे CGPSC 2021 के 171 पद रिजल्ट रुका हुआ है, CGPSC वन सेवा के इंटरव्यू रुके हुए हैं, CGPSC प्यून इक्यानवे पद परीक्षा का जो रिजल्ट है वो रुका हुआ है, VYAPAM का साइंटिफिक पद की नियुक्ति रुकी हुई है, शिक्षक भर्ती का नोटिफिकेशन अटका है, हॉस्टल वार्डन का नोटिफिकेशन अटका है, लेबर इंस्पेक्टर, रेवेन्यू, एडीओ के और पटवारी इसकी जो नियुक्ति अटकी है, बाकी के जो नोटिफिकेशन है वो अटका हुआ है। जल संसाधन विभाग के 400 पदों पर जो नियुक्ति है वो अटकी हुई है, अमीन पटवारी का नोटिफिकेशन अटका हुआ है, डाटा एंट्री ऑपरेटर की नियुक्ति अटकी हुई है। अब ये इस पर क्या हो सकता है। साथ में कल आप लोगों ने बहुत ही अच्छी शानदार न्यूज़ देखी आप लोगों ने कि एसआई का जो प्रारंभिक परीक्षा का नोटिस है वो आ गया। अब सवाल ये उठता है कि बहुत सारे लोग घबरा गए कि ये इतना जल्दी कैसे हो गया। तो देखिए, ये ऐसा होना ही था क्योंकि आप लोगों ने सेम केस जो था वो एसीएफ के संबंध में था, जब एसीएफ का नहीं हो रहा था एग्जाम 2020 से था, और उस पर जब ऐसी चीज़ें हुई तो वहाँ पे भी पेपर जो था ऐसे ही हुआ था। सेम यही चीज़ यहाँ पे भी हो गई कि बहुत जल्दी आप लोगों को नोटिफिकेशन दे दिया गया, 10 दिन का जो है टाइम दिया गया और तुरंत बोल दिया गया भी आपका पेपर है। अब खैर आप लोगों की तैयारी तो हुई होगी, लेकिन समस्या उन छात्रों के साथ है जो और भी एग्ज़ाम, अदर एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं। कई लोगों के मेरे पास मैसेजेस आए, कॉल आए कि सर उस दिन हमारा सी सी टेट का एग्ज़ाम है या अलग अलग एग्ज़ाम है। तो बस उन सभी को मैं दरख्वास्त करना चाहूँगा कि देखिएगा, ये जो एग्ज़ाम है बहुत ही पाँच सालों के बाद कुछ होने वाला है और इसे रोकना सही नहीं होगा, तो इस एग्ज़ाम को होने दीजिएगा। रही बात यहाँ पे बहुत ही महत्वपूर्ण 50% आरक्षण पर जो भर्ती विज्ञापन है, कल सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुआ और सुप्रीम कोर्ट में जो है उन्होंने सीधा सीधा बोल दिया भाई सब सभी पक्षकारों को चार मार्च चार मार्च तक लिखित में जवाब मांगा है और साथ में 22-23 मार्च को वहाँ पे सुनवाई होगा सुप्रीम कोर्ट में और वो अंतिम सुनवाई होगी। और उस अंतिम सुनवाई में यहाँ पे जो जानकारी मिल रही है बहुत ही 50% आरक्षण पर जोर दिया जाएगा। इंदिरा साहनी बनाम केस पे फोकस किया जाएगा और पूरी की पूरी जो आ, बोलना चाहिए छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा जो अट्ठावन परसेंट आरक्षण पर स्टे जो मांगा जा रहा है वो शायद मिल सकता है, शायद ही मिल सकता है। दूसरी तरफ हाई कोर्ट के द्वारा जो है 50 परसेंट आरक्षण पर भर्ती लगातार किया जा रहा है, लगातार लगातार उन्होंने विज्ञापन निकाला। और देखिए कल के जो एसआई का भी जो नोटिस निकला उसमें भी आरक्षण क्लियर नहीं किया गया है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं सरकार अभी भी लगी हुई है कि कहीं ना कहीं अंठावन परसेंट या छिहत्तर परसेंट आरक्षण लग जाए या हो जाए, क्योंकि छिहत्तर परसेंट आरक्षण पर जैसा कि आपके स्क्रीन पर शो हो रहा होगा जनजाति सलाहकार जो है वो जो परिषद है उन पर भी जो है छिहत्तर परसेंट आरक्षण विधेयक वहाँ पे भी जो है पारित हुआ। और अब जो है फिर से जो है आदिवासी विधायक जो है वो राज्यपाल मैम के पास जाएंगे और फिर से गुहार लगाएंगे कि भाई तुरंत साइन करें, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट से इनको जवाब मिल चुका है। अब बात यह है कि सरकार चारों तरफ से जो है घिर चुकी है, एक तरफ बेरोजगार, एक तरफ विपक्ष, एक तरफ सुप्रीम कोर्ट। तो अब यहाँ पे समस्या बात है, जैसे ही मैंने आपको कल सुबह की वीडियो में बताया था कि ये जो सप्ताह है उसका एक एक दिन अत्यंत महत्वपूर्ण है, एक एक दिन भर्तियों के लिहाज से, क्योंकि सोमवार का ही दिन था कल। और देखिए आपको शाम को जो है नोटिस जारी कर दी गई। कल के सुबह के वीडियो में मैंने आपको कहा था कि मैं आपको शाम को एक शानदार न्यूज़ बताऊंगा और शाम को आते आते जो है वो आपको खबर मिल गई। इसी कड़ी में आज, कल, परसों कंटिन्यू जो है शुक्रवार तक का दिन अत्यंत महत्वपूर्ण है। बहुत सारे आपको नोटिस और बहुत सारी जो पदों पर भर्ती की स्वीकृतियां हैं वो कंटिन्यू मिल रही है। आज भी आपको मैं शाम को एक बहुत ही शानदार न्यूज़ दूंगा, इस चीज़ के लिए आप निश्चिंत रहिए। मेरे सिर्फ बताने का मकसद ये है कि आप लोग पढ़ाई जानदार तरीके से करें। देखिएगा आप लोगों को ऐसे ही में क्या छोड़ना है, क्या अभी फ़िलहाल आपको क्या किस पॉइंट पे फोकस करना है, इस पर मैं आपको एक अलग वीडियो में बता दूंगा। लेकिन फ़िलहाल आप अभी सिर्फ और सिर्फ अपनी पढ़ाई पर फोकस करिए। अगर आपका ऐसा ही जो है टारगेट नहीं है, अगर आपका एडीओ टारगेट है तो बिल्कुल उस पर लग जाइएगा, क्योंकि याद रखिएगा फरवरी, मार्च और ये अप्रैल, यही तीन महीना आप अच्छे से कर लीजिए, आपके आने वाला 30-40 साल अच्छे से बीत जाएगा। आप लोग अगर लगे रहेंगे कि वैकेंसियाँ नहीं आ रही है, वैकेंसी नहीं आ रही है, तो वैकेंसियाँ आके निकल जाएगी। और पॉजिटिव चीज़ रह के ही तैयारी करना है कि वैकेंसियाँ आने वाली है और फरवरी और मार्च का जो महीना अत्यंत महत्वपूर्ण है परीक्षा के लिहाज से, तो आप लोग बहुत ही शानदार जानदार तरीके से तैयारी करिए। साथ में देखिएगा कल सुप्रीम कोर्ट में जो सुनवाई हुआ उसका अगला सुन, सुनवाई हुई और उसके शाम आते आते वैकेंसियों का तांता लग चुका है। अब आने वाले समय में आपको CGPSC से भी बहुत ही जल्द जानदार शानदार वैकेंसियां देखने को मिलेगी और ऐसे ऐसे पद देखने को मिलेंगे जैसा कि आईटीआई प्रशिक्षण अधिकारी जैसे पद जो कभी पहले भर्ती हुई नहीं उसकी भर्ती छत्तीसगढ़ में हो रही है। वैसे ही पदों पर और भी बहुत सारे पद है जो आपको देखने को मिलेंगे, मतलब ऐसे ऐसे पद है जो VYAPAM से भरेंगे और ऐसे ऐसे पद है जो पीएससी से भरेंगे। बस शानदार और जानदार तरीके से आप लोग तैयारी करिएगा, क्योंकि देखिएगा अभी जो VYAPAM भर्ती निकालेगा वो पिछले साल जिसकी अनुमति मिल चुकी है, जो 5 पद, 10 पद, 15 पद, 20 पद, ऐसे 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 अनेक पद है जिसकी अनुमति VYAPAM को मिल चुकी थी, लेकिन VYAPAM जैसे नोटिस जारी करने ही वाला था कि वो आरक्षण का पेश फंस चुका। अब VYAPAM जो है उन सभी भर्तियों को सबसे पहले निकालेगा और जो वर्तमान में जो जारी है कंटिन्यू भर्तियों का प्रोसेस उसको भी कंटिन्यू जारी करेगा। साथ में शिक्षक भर्ती वाले भी आप लोग रेडी रहिए, हर पद में आपको सारी चीज़ें मिलेगी, बस आप लोग अच्छे से तैयारी करिएगा। चाहे वो असिस्टेंट प्रोफेसर वाले की बात हो, वहाँ पे राज्य पात्रता परीक्षा भी होगी, चा, चा, चाहे वो शिक्षक भर्ती की बात हो, सभी विभाग में जो है भर्तियाँ होंगी। स, स, जा, इसके साथ साथ पुलिस विभाग में भी भर्तियां होंगी। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर एग्रीकल्चर विभाग सो गया है क्या, तो देखिएगा ऐसा नहीं है। एग्रीकल्चर विभाग हमारे छत्तीसगढ़ में है, कृषि प्रधान छत्तीसगढ़ है, किसानों की वो बोलना चाहिए हमारे मुख्यमंत्री जी बहुत चिंता करते हैं, तो आप लोग निश्चिंत रहिएगा, आप लोगों के लिए भी एग्रीकल्चर वालों के लिए भी वैकेंसी आएगी। रही बात टेक्निकल वाले लोग तो निश्चिंत रहिए भैया, सिविल वाले खासकर आप लोगों के लिए वैकेंसियाँ आना है। बाकी जो ब्रांच है उनके लिए वैकेंसियाँ कम रहती है, इसी वजह से जो, अ, सिविल की वैकेंसियाँ रहती है वो लॉट के लॉट रहती है, इसी वजह से उन पर ज़्यादा फोकस किया जाता है, क्योंकि सब इंजीनियर है, असिस्टेंट इंजीनियर है। बाकी जो ब्रांचेस है उनकी वैकेंसियाँ कम रहती है, लेकिन उन लोग भी नि-, निराश मत होइए, जानदार तरीके से तैयारी करिएगा, क्योंकि भर्ती आना तय है और यही जो 3-4 महीना है वही बस इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आचार संहिता, नियुक्तियां, दुनिया जहान की चीज़ें होंगी, तो आप लोग बस फे-, फोकस करके पढ़े और अभी बस 2 महीना 3 महीना आप अच्छे से पढ़ लीजिए, कहीं मत जाइए, सिर्फ पढ़ाई पर फोकस करिएगा, देखिएगा आपका चयन जानदार तरीके से होगा। कभी भी वैकेंसियाँ, वैकेंसी आना निश्चित है, ये आप लोग लिख के रख लीजिए, ठीक है। तो यही एक आप लोगों को पॉजिटिव न्यूज़ देना था कि 50% आरक्षण पर भर्तियां आ सकती है, और उस चीज़ के लिए क्योंकि आप लोग सभी जान रहे हैं कि आप लोग सभी संविधान पढ़ रहे हैं, देखिए आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं, कोई भी आरक्षण का विरोध नहीं करता, आप भी, हम भी आरक्षण का विरोध नहीं करते, आप भी आरक्षण का विरोध नहीं करते, परंतु संविधान के अनुसार जो है आरक्षण सभी को देना चाहिए, सभी इसके पक्षधर है। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी स्वस्थ रहे, मस्त रहे, पॉजिटिव रहे और जानदार तरीके से एकदम तड़का दीजिए, पढ़ दीजिए एकदम और सिलेक्शन ले लीजिए, ठीक है। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। शाम का वीडियो बहुत ही जानदार शानदार होने वाला है, तो शाम के वीडियो को जरूर देखिएगा।